नमस्कार दोस्तों, चलिए करते हैं policy bazaar share का टेक्निकल एनालिसिस और देखते हैं कि क्या इस जोन में, इस शेयर में अभी खरीदारी करने का एक सही मौका है या फिर यहाँ से इस शेयर में एक बहुत बड़ा क्रैश आ जाएगा। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और करते हैं policy bazaar का टेक्निकल एनालिसिस। तो सबसे पहले अगर हम डिस्कस करते हैं सपोर्ट के बारे में, तो दोस्तों यहाँ पर 728 का लेवल एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है policy bazaar share में, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो ऑलरेडी इस शेयर ने कई बार सपोर्ट लिया है। तो अगर इस शेयर में यहाँ से गिरावट आती है तो ये शेयर 728 के लेवल पर सपोर्ट ले सकता है। दोस्तों उसके बाद आप देख सकते हो ये वाला जो ट्रेंड लाइन है, ये ट्रेंड लाइन भी एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, क्योंकि इस शेयर ने मल्टी टाइम इसी ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट लिया है। यहाँ पर आप देखो जब भी इस शेयर में गिरावट आती है तो ये शेयर इसी ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट लेता है और उसके बाद एक अच्छी रिकवरी दिखाता है। तो यहाँ पर 728 का लेवल एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है policy bazaar share में। दोस्तों अगर हम बात करते हैं रेजिस्टेंस के बारे में, तो जो 755 का लेवल है, 755.75 का लेवल, ये वाला लेवल एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आप देखो इस शेयर में हमें एक head and shoulder pattern form होते हुए दिखाई दिया था। यहाँ पर आप देख सकते हो ये, ये दो शोल्डर है और ये हेड है। तो हेड एंड शोल्डर पैटर्न का जैसे ही हमें ब्रेकडाउन देखने को मिला, उसके बाद आप देखो एक बड़ा क्रैश आया और अभी चांसेस है कि ये शेयर वापस से इस लेवल पर रेजिस्टेंस फेस कर सकते हैं और वापस हमें गिरावट दिखा सकते हैं। तो यहाँ पर ये लेवल एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस रहेगा। अगर हम बात करते हैं टेक्निकल इंडिकेटर की, तो यहाँ पर मैं दो इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स अप्लाई कर रहा हूँ, रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स और एमएसीडी इंडिकेटर। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो एमएसीडी और आरएसआई दोनों इंडिकेटर अभी एकदम फ्लैट चल रहे हैं, ना तो बुलिश है ना तो बेरिश है। तो यहाँ पर ये दोनों टेक्निकल इंडिकेटर अभी बहुत ज़्यादा हम कह सकते हैं होल्ड के तरफ हमें सिग्नल दे रहे हैं। अगर हम डिस्कस करते हैं कि खरीदारी कब करेंगे, तो यहाँ पर दोस्तों अगर ये शेयर 756 के ऊपर जाता है तो उसके बाद आप इस शेयर में खरीदारी कर सकते हो, क्योंकि उसके बाद एक अच्छी रिकवरी आएगी और ये शेयर हमें 780 रुपीज़ से लेके 820 के टारगेट शॉर्ट टर्म में अचीव करता हुआ दिखाई दे सकता है। पर दोस्तों अगर ये शेयर रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं करता तो यहाँ पर हमें गिरावट देखने को मिलेगी और ये शेयर 728 रुपीज़ तक आ सकता है। अगर ये शेयर 728 के लेवल को ब्रेक कर देगा तो उसके बाद एक बहुत बड़ा क्रैश आ जाएगा। तो अगर आपके पास कोई भी होल्डिंग है तो आप 725 का स्टॉप लॉस लगा सकते हो। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। ये वीडियो का एजुकेशनल वीडियो था, इसलिए इस चैनल में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। धन्यवाद।